पूर्वांचल में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए जांच में तेजी लाई जा रही है। BHU में जहां एबॉट मशीन मंगाई गई है, वहीं एक अन्य टू नेट मशीन से भी जांच हो रही है। टू नेट मशीन से कुछ घंटे में ही रिपोर्ट आ रही है। पूरी तरह मेड इन इंडिया इस मशीन की मदद से जांच की प्रक्रिया दो घंटे से भी कम समय में पूरी हो रही है। BHU में अब इमरजेंसी के मरीजों की जांच इसी टू नेट मशीन से हो रही है। अभी तक इस मशीन का इस्तेमाल टीबी की जांच में होता रहा है। स्वास्थ्य विभाग इसे अब कोरोना जांच में इस्तेमाल कर रहा है। BHU से मोहम्मद मुकीद के साथ योगेश यादव की रिपोर्ट।
मैम, अपना परिचय बता दें।
आ, मैं डिपार्टमेंट का head head of the department हूँ, प्रोफेसर शंपा अनुपूर्वा।
मैम, ये किस तरीके का मशीन है, क्या नाम है इसका और कैसे काम करता है?
ये मशीन का नाम है ट्रू नैट और ये पहले तो बना था टीबी के लिए, लेकिन अभी वो मशीन कोरोना डायग्नोसिस के लिए यूज़ हो रहा है। This is totally made in India और चिप बेस्ड टेक्नोलॉजी है और rapid point of care test है। पॉइंट ऑफ केयर मतलब हम लोगों को बहुत ज़्यादा इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्च नहीं करना होता है और पेशेंट से सैंपल आता है। अगर वो वायरल लाइसिस मीडियम में ट्रांसपोर्ट हो जाता है तो हमको कोई बायोसेफ्टी प्रिकॉशंस भी लेने की ज़रूरत नहीं है। और वायरल ट्रांसपोर्ट मीडियम में आजकल सैंपल ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, तो उसके लिए हम लोगों को फिर बायोसेफ्टी कैबिनेट के अंदर उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं एक वायरल लाइसिस बफर में। फिर वो बफर से हम लोग ओपनली, वो कोई बायोसेफ्टी कैबिनेट उसके बाद की रिक्वायरमेंट नहीं है, आर एन ए एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं। एटीन मिनट्स में आर एन ए एक्सट्रैक्शन हो जाता है, फिर पी सी आर लग जाता है forty five to fifty minutes में। So totally about almost one hour या little more than one hour में हम लोग रिजल्ट्स दे देते हैं।
मैम, इससे पहले जो मशीन थी उसमें कितना टाइम लगता था, कितनी परेशानियाँ होती थी, क्योंकि सैंपल बहुत आते होंगे।
हाँ, ये मशीन का आउटपुट लेकिन लो है, इसमें हम लोग सात सौ आठ सौ हज़ार नहीं कर सकते हैं। ये एक मशीन में सिर्फ एक टेस्ट है। इसका डुओ और क्वाट्रो भी अवेलेबल है, लेकिन मेरे पास सिर्फ एक मशीन में एक टेस्ट वाले तीन मशीन्स इस तरह के हैं, तो मेरे एक घंटे में तीन ही सैंपल में कर सकते हैं। इसलिए ये बहुत हाई वॉल्यूम लेबोरेटरी के लिए नहीं है। इसका इंडिकेशन ये है कि जो पेशेंट का अर्जेंटली रिपोर्ट चाहिए, जैसे कोई डेड बॉडी हो, डेड बॉडी रिलीज़ नहीं हो पा रहा है, उसका सैंपल का रिज़ल्ट नहीं पता चल रहा है, वो तुरंत हम लोग जांच करके दे देते हैं। या कोई इमरजेंसी में कोई आया पेशेंट, उसका सर्जरी करना है, उसका हम लोग जांच कर लेते हैं। या सारी आई सी यू में जो पेशेंट्स भर्ती हैं उनको जल्दी हम लोगों को रिपोर्ट देना है, तो इसका ये यूज़ है और लेकिन बल्क में हम लोग लार्ज नंबर वॉल्यूम के लिए ये टेस्ट नहीं कर सकते हैं। सो इसका एडवांटेज भी है, डिसएडवांटेज भी है।
मैम, जैसे जो पुरानी मशीनें जो हैं उनमें एक साथ कितने टेस्ट हो जाया करते थे और कितना टाइम लगता था?
हम लोग नहीं, वो तो कम्बरसम इसलिए है, कितना टेस्ट ऐसा कोई फिक्स्ड नहीं है उसमें। उसमें वो एक साथ आते हैं, सैंपल एलिकॉट हो रहा है, फिर आर एन ए एक्सट्रैक्शन हो रहा है और फिर पी सी आर लग रहा है। तो वो तो V R D L lab पूरा मेहनत करके कर रहे हैं, लेकिन उसमें हम लोग तीस लोग बत्तीस लोग लगे हुए हैं उसमें ए, और पूरा दिन भर लग जाता है, क्योंकि एलिकॉटिंग में दो तीन घंटे चार घंटे बैठे होते हैं, उसको एलिकॉट करते हैं, फिर एलिकॉट करके एक दूसरा टीम उसका आर एन ए एक्सट्रैक्शन में लगते हैं, फिर वो फिर पी सी आर लगाते हैं और शाम तक रिजल्ट आता है। वो बहुत मेहनत है, ज़्यादा बल्क में होता है, ज़्यादा लोग लगे हैं और ज़्यादा रिजल्ट भी निकलता है। इसमें हमारा कोई इतना मेहनत नहीं है और इतने लोग भी नहीं लगे हैं, एक आदमी भी बैठकर आराम से दिन में पैंतालीस पचास सैंपल्स निकाल देगा रिजल्ट्स।
जो नई मशीन की बात करें मैम, तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो ज, जा, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर जो सैंपल अगर चाहिए होता है उसके लिए ये मशीन बहुत कारगर साबित है।
हाँ, बहुत है इम्पोर्टेंट। जैसे मोस्टली हम लोग का जो जिसका कल सर्जरी करने वाला है उसका रिपोर्ट चाहिए, या वही सब इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट इमरजेंसी केसेस के लिए हम लोग ये मशीन यूज़ कर रहे हैं। और delivery that is also important, जो लेबर रूम केसेस पेशेंट्स हैं उनका भी हम लोग ट्रूनेट से करें।
तो इस मशीन के लिए कितने लोग मैम एक साथ काम करते हैं, कितने लोग लग, लगना पड़ता है?
मैं दो शिफ्ट में लगाई हूँ, तो एक मॉर्निंग शिफ्ट सात बजे से दो बजे और फिर दो बजे से रात नौ बजे तक। तो एक एक शिफ्ट में दो दो लोग हैं, वो लोग आराम से आर एन ए एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं और फिर लग रहा है पी सी आर लगा रहे हैं।